सूत्रों के मुताबिक सुबह साढ़े दस बजे CM Gehlot की तरफ से बुलाई गई बैठक में अगर Sachin Pilot शामिल नहीं हुए तो कांग्रेस पार्टी उन पर कार्रवाई कर सकती है। Sachin Pilot को कारण बताओ नोटिस दिया जाएगा। साथ ही पार्टी सचिन की तरफ से उचित जवाब नहीं मिलने पर उनकी विधानसभा सदस्यता रद्द करने की सिफारिश स्पीकर को भेज देगी। Sachin Pilot पहले ही बैठक में शामिल होने से इनकार कर चुके हैं। तो बड़ी खबर, यही सवाल उठ रहा था कि अगर Sachin Pilot जैसी की संभावना दिख रही है, क्योंकि वो दिल्ली में ही है, अभी तक जयपुर के लिए रवाना नहीं हुए हैं, और ऐसे में अगर वो नहीं पहुंचते हैं तो क्या कार्रवाई उन पर होगी? क्योंकि अगर उन पर कार्रवाई नहीं भी होती है तो बाकी जो विधायक हैं उनका भी एक तरीके से कहा जा सकता है कि हौसला बढ़ेगा। और इसलिए अब जो जानकारी मिल रही है कि अगर वो नहीं आए तो उनको लिए कारण बताओ नोटिस जारी किया जाएगा।
साढ़े दस ग्यारह बजे सी एल पी की बैठक बुलाई गई है, जिसके लिए सभी कांग्रेस के सम्मान्य विधायकों को व्हिप जारी किया गया है और उस व्हिप में विशेष आग्रह किया गया है कि इस मीटिंग में उनका सहभागी होना, उनका उपस्थित रहना अनिवार्य है। जो कोई विधायक इस बैठक में उपस्थित नहीं होता है, किसी निजी विशेष कारणों का उल्लेख किए बिना उन विधायकों पर अनुशासनात्मक कार्यवाही, सख्त कार्यवाही की जाएगी। ये विशेष उल्लेख मैं यहाँ करना चाहता हूँ।
अनुराग हमारे साथ हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं। अनुराग, थोड़ी देर पहले हम चर्चा भी कर रहे थे कि Sachin Pilot अगर नहीं जाते हैं तो क्या उन पर कार्रवाई होगी, और अब ऐसी जानकारी कि कांग्रेस पार्टी उन पर कार्रवाई कर सकती है।
देखिए, बिल्कुल कांग्रेस इस चीज के लिए तैयार है और वो ऐसी नजीर पेश नहीं करना चाहते हैं कि बाकी विधायक लाइटली लें पार्टी लीडरशिप को। इसलिए ये तय किया गया है कि जो भी विधायक शामिल नहीं होंगे मीटिंग में, उनमें Sachin Pilot भी शामिल हैं। अगर वो नहीं होते हैं तो उनको भी नोटिस इशू किया जाएगा कि वो क्यों शामिल नहीं हुए व्हिप होने के बावजूद मीटिंग में, और अगर कोई सेटिस्फैक्ट्री जवाब नहीं मिलता है तो फिर सदस्यता रद्द करने के लिए उनको सदन से हटाने के लिए भी सिफारिश की जा सकती है विधानसभा स्पीकर से, जो कि व्हिप के उल्लंघन के मामले में पार्टी कर सकती है। तो एक तरीके से सभी विधायकों को सीधे संदेश देने की कोशिश अब पार्टी की तरफ से, Sachin Pilot को भी ये संदेश देने की कोशिश कि पार्टी बिल्कुल भी इस मामले को हल्के में लेने के मूड में नहीं है और सख्त कार्रवाई की जाएगी जो भी विधायक पार्टी लाइन फॉलो नहीं करेंगे।
बिल्कुल, तो साढ़े दस बजे CM Gehlot की तरफ से बुलाई गई बैठक में अगर Sachin Pilot नहीं शामिल होते हैं, जैसा उन्होंने जानकारी दिया, उन्होंने कहा कि वो नहीं आएंगे क्योंकि अभी भी वो दिल्ली में ही हैं, अगर वो नहीं जाते हैं तो कांग्रेस पार्टी उन पर कार्रवाई कर सकती है। Sachin Pilot को कारण बताओ नोटिस दिया जाएगा।